इसका मतलब होगा कि यहाँ पर कुछ ऐसे चीज़े बनेंगे जिसके वज़े से जो आर्क है यह जो आर्क है सर्कल क्या है पूरा एक आर्क है ना तो यह जो आर्क है कही ना कही पर अबस्ट्रक्ट होंगे तो चलिए देखते हैं यह कैसे होता है तो फर्स जो टाइप है मैं आपको बना के दिखाता हूँ अब जब हमने central angle पड़ा था central angle में क्या हुआ था कि ये जो दो ray है ये दो ray हमने center से पास किया था तो central angle create हो रहा था अब क्या कर रहे है हम यही दो ray को हम center के बज़ाए circle के दूसरे end पे उसको touch कर रहे और वही ray continue आ रहा है अब center से आप पास करो या उसके पीछे से आप पास करो बट आके वो यहाँ पर दो intersection point बनाएंगे ये ray ने क्या किया इस arc को intercept कर दिया intercept का मतलब हुआ ये arc यहाँ से यहाँ तलग limited हो गया ये अब आगे नहीं बढ़ सकता ऐसा हो गया तो इसको अगर हम नाम दे दे A, B, C तो यहाँ क्या हुआ है एंगल A, B, C के वज़े से एक intercepted arc बना है और वो arc का नाम क्या है A, C अब अगर ये जो यहाँ पर touch हो रहा है इसको अगर हम touch यहाँ पर ना करके अगर यहाँ पर रखे तो कुछ इस तरीके से तो भी क्या intercepted arc बनेगा तो हाँ बनेगा आपको सिर्फ ये ध्यान रखना है कि जब भी हम intercepted arc बना रहे है या उसको पैचानने की कोशिश कर रहे तो उसमें दो ऐसे ray होने चाहिए means एक angle create होना चाहिए and दो intersection point होना चाहिए एक starting एक ending आप किसी को भी starting ending बोल सकते हो लेकिन एक starting एक ending point होना चाहिए एक और type का है जो की कुछ इस परीके से है इसको नाम देते है PQR यहाँ पर नाम देते है देखिए यहाँ पर intersect हो रहा है तो S यहाँ पर एक है T U अब देखिए इस वाले में PQR एंगल के वज़े से एक intercepted arc create हुआ है वो arc का क्या नाम है PR यह वाला होता है intercepted arc इसमें यह वाला था intercepted arc अब इसमें देखिए S T जो बना है इसका भी एक starting point है यहाँ पर जो intersect हो रहा है यहाँ से यह जब इस तरफ आया तो यहाँ पर भी एक ending point है जहाँ पर intersect हो रहा है तो यहाँ पर भी एक arc intercept हुआ है तो उस arc का नाम क्या है S U यह U है ना ओके तो S U तो यह angle के वज़े से एक intercepted arc जो create हुआ वो है S U intercepted arc का मतलब होता है कि यह arc अब क्या हो गया है abstract हो गया abstract मतलब उसको रोग दिया गया है कि यहीं तलब वो arc माना जाएगा यहां से नहीं यहां से आगे का वो नहीं यहां तक ही वो intercepted arc है intercepted arc angle के अंदर जितना arc है वो ही intercepted है सिर्फ ठीक है angle के interior में जो arc है वो ही intercepted arc है सिर्फ angle के बाहर जो है वो intercepted arc नहीं है यह intercepted आर्क है and यह intercepted आर्क है. बाहर का हिस्सा intercepted आर्क नहीं बोला जाता. Simple था? अब देखिए, यहाँ पर मैंने जितने भी angle बनाए, उसमें सिर्फ एक-एक intercept आर्क बने है. अब मैं जो बनाऊंगा, उसमें दो intercept आर्क आएंगे. वो कैसे होगा? देखिए. यहाँ पर एक starting point और यहाँ पर एक ending point. अब इस टाइप के intercept आर्क में देखिए, दो आर्क एंगल के interior में. एक तो है यह वाला, यहाँ पर एक और intersection आ रहा है. A, B, C, इसको D दे देते हैं. तो यहाँ पर दो आर्क आर्क है. एक है A, C, दिखिए, यह एंगल है ना? अब अगर यह एंगल है, मैंने बताया आपको एंगल के अंदर के आर्क को हम intercepted आर्क बोलते हैं. तो इस एंगल के अंदर एक A, C आर्क है और एक A, D आर्क है. ठीक है? तो दो आर्क हो है. यहाँ पर कौन सा हिस्सा छुड़ गया है? यहाँ पर C, D हिस्सा जो है वो बाहर का है. वो intercepted आर्क नहीं माना जाएगा. तो इस टाइप में जब एंगल सरकल से outside में जा रहा हो तो आपको दो intercept आर्क मिलेंगे. और जब तक एंगल सरकल में touch हो रहा हो या interior में रह रहा हो तो आपको एक ही intercept आर्क मिलेगा. अब इसके और भी types में पता देता हूँ. कुछ. इस तरीके से. A, B, C, D, E. तो देखे, आर्क कितना भी छोटा हो, लेकिन है न वो angle के अंदर, तो वो intercept ही माना जाएगा. तो यहाँ पर एक है BD, और यहाँ पर एक है AE. ठीक है, देखे, angle सरकल के बाहर है, exterior में है, इसी वज़े से दो intercept आर्क आर्क आपको मिल रहा है. अब अगर इस में मैं कुछ इस तरीके से बनाओ तो, यह दोनों में परक है, side से गया, side से गया, लेकिन दूसरा वाला अंदर से गया था, लेकिन यहाँ पर भी दूसरा वाला side से गया है. तो यहाँ पर भी जो आर्क हमें मिलेगा, वो दो मिलेगा, देखिए, यहाँ पर intersection point, एक A, B, इसको O दे देते हैं, अब देखिए, यहाँ पर angle के अंदर, interior में, एक यह आर्क है, A, B, ठीक है, and एक यह आर्क है, तो आप ऐसा बोल सकते हो, कि यह जो आर्क है, यह minor आर्क है अब आप यहाँ पर भी एक कोई एक नाम दे सकते हो, ताकि minor आर्क और major आर्क में हम difference बता कर सके, तो दोनों आर्क के लिए नाम actually सेम ही है, A, B, and A, B, तो यहाँ पर जो पूरा circle है, वो angle के अंदर, interior में ही cover हो गया है, तो यहाँ पर जो intercepted आर्क है, वो दो है, वो है, एक A A, B minor वाला और A, B major वाला, आपको intercepted आर्क के बारे में मैंने जो भी अभी बताया, I hope आपको पूरा अच्छे समझ में आया होगा, यह concept बस आपको समझना है, कि intercepted आर्क होता कहा है, intercepted आर्क जो angle हम center से ना बना के, अगर circle के कहीं पर भी interior में बना रहे, या circle के आर्क में touch क एक द्रक के बना रहे या उसके बाहर बना रहे, लेकिन हमें हर बार, एक starting point, एक ending point, एक ending point, अगर हमें मिल रहा है, ठीक है, तो उस angle के अंदर जितने सारे आर्क होंगे, वो सारे क्या होंगे? intercepted आर्क. तो यहां पर यह हैं अंदर, यह हैं यह वाला, यहां पर दो मिल रहे है क्योंकि angle जो है वो circle के बाहर है और बाहर होने के वज़े से हमें दो arc angle के अंदर मिल रहे हैं ओके तो यह हुआ intercept arc का concept clear आपको बस इतना ही ध्यान रखना है कि intercept arc को आप पहचानेंगे कैसे तो इस तरीके से आपको intercept arc को पहचानना है अब intercept arc कौन सा नहीं होगा वो देख लेते इस वाले में इस वाले में और इस वाले में तीनों में देखिए difference है इसमें क्या difference है इसमें दो रे बलाने के बावजुद हमें दो ending point नहीं मिल रहे मतलब एख starting होके एक ending में नहीं मिल रहे आप में arrows में देखिए क्या हो रहा है यहां से चालू हुआ इस वाले रे में तो चलो एक point हमें मिल गया बट यह वाले रे में कोई भी एक point arc के साथ touch नहीं है तो नहीं होने के वज़े से ये वाला intercept arc नहीं माना जाता है क्योंकि यहाँ पर जो angle create हो रहा है वो बाहर तो है लेकिन ये जो ray है वो circle के साथ touch नहीं है और touch ना होने के वज़े से एक starting point तो मिल गया बट arc के खतन होने के लिए दूसरे वाले ray में हमें ending point की जरुरत पड़ती है हमेशा ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक ही ray में आपको दो ending point मिल गए हो तो आप बोलोगे कि हाँ ये भी intercepted arc है नहीं ऐसा नहीं होता एक ray में एक ही starting point होना चाहिए और इसका दूसरा ending point दूसरे ray में circle का कोई एक हिससा टच होना चाहिए वो उसका ending point माना जाएगा तो यहां पर यह जो gap है इस gap के वज़े से यह intercept arc नहीं माना जाता है तो यह वाला एक नहीं है अगर मैं दूसरा भी एक बनाओ जैसे अब देखें यह तो touch ही नहीं है तो touch नहीं है contact point of contact भी नहीं है ना ही starting point है ना ही ending point है तो यह भी intercepted आर्क नहीं है तो यह आपको ध्यान रखना है कि angle के अंदर हमको circle दीख रहा है मत्तब पूरा circle है intercepted ऐसा नहीं है तो कौन से कौन सी चीज़े आपको याद रख नहीं है एक तो starting point and ending point दूसरा इंटीरियर में होगा या circle के आर्क में touch होगा तो आपको एक ही intercepted point एक ending point मिलना चाहिए तभी वह intercepted आर्क माना जाता है एक ही ray में हमको दो point अगर मिल भी गए तो भी intercepted आर्क नहीं माना जाएगा उसी तरह अगर touch नहीं है लेकिन circle उसे angle के अंदर है इस line को अगर में और बढ़ा कर दू तो circle उसके अंदर ही आ गया तो इसका मतलब यह नहीं कि वह intercepted आर्क है क्योंकि point of contact ही नहीं है तो starting और ending point दो ही नहीं है इस वज़े से वह intercepted आर्क नही तो angle create हो रहा है उसका नाम क्या है उसका नाम inscribed angle है तो inscribed angle की क्या-क्या properties है वो हम discuss करेंगे next video में वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो like कीजे, share कीजे, share तो आप जरूर कीजे अपने friends और अपने family members के साथ ताकि जितने भी students है सबको यह concept पता चले and channel को subscribe जरूर कीज ताकि मैं कोई भी नया वीडियो अगर upload करूँ तो आपको notification मिल जाए, thank you